तो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Hindi Indian defence के पहले वीडियो में। तो दोस्तों, आपने थंबनेल तो पढ़ा ही होगा कि अब इंडिया band bajayega चाइना और Pakistan की। तो भाई मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, तो इसके पीछे एक रीज़न है। रीज़न ये है कि अब हमें मिल सकता है F-35, जो कि यूएस बेस्ड है और यूएस की एक कंपनी बनाती है जो कि लॉकहीड मार्टिन है। लॉकहीड मार्टिन एक बहुत ही बड़ी कंपनी है जो बहुत बड़े-बड़े और बहुत एक प्रीमियम हथियार बनाती है और बहुत सारे जो प्रीमियम हथियार यूएसए के हैं वो लॉकहीड मार्टिन ने ही बनाए हैं। तो लॉकहीड मार्टिन का ये F thirty F35 हमें कैसे मिलेगा, इसका कौन सा वेरिएंट मिलेगा, इस, इस ये कितने रुपए में हमें मिलेगा और इसकी लागत कितनी होगी हमें और इसका, अ, टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र कितना मिलेगा। तो दोस्तों चलो सब कुछ जानते हैं इस वीडियो में। तो दोस्तों हमें F-35 मिलेगा क्योंकि यूएस चाहता है कि हम काउंटर करें चाइना को, तो हमें, हमें बिल्ड करने के लिए चाइना के अगेंस्ट ये हमें यूएस दे रहा है, क्योंकि उसके दूसरे कोस्ट के दो, दूसरे कोस्ट पर कोरिया और जापान तो दोनों हैं जिनके पास एकदम प्रीमियम हथियार रहते हैं और वो किसको भी किसी भी टाइम टैकल कर सकते हैं चाइना को। तो अब यूएस चाहता है कि हम चाइना के अगेंस्ट खड़े होके एक, एक, एक उनके अगेंस्ट एक मतलब एक सुपर पावर बने और हम उसे दबा के रखें चाइना को। इससे तो हम चा-, हम Pakistan को तो ओवर शैडो ही कर देंगे, क्योंकि Pakistan तो कहीं भी हमारे आजू बाजू में नहीं टिकेगा। अगर हम अपने इस F-35 को, अ, कराची, इस्लामाबाद और किसी भी उनके स्टेट पे, जैसा अभी मुजफ्फरा, मुजफ्फराबाद है जो कि पी ओ, पी ओ के है, उसके ऊपर अगर हमें कोई भी एक एक्सरसाइज या कोई हमें वहाँ पे जाके ड्रिल करके और उन्हें डराना है Pakistan को, तो F-35 एक, एक फिफ्थ जनरेशन स्टेल्थ फाइटर है जो कि मतलब किसी भी रडार के, आ, किसी रडार में आप पकड़ नहीं सकते उसे। तो ये ऐसा एक स्टेल्थ फाइटर है। तो ये हमें कितने में पड़ रहा है, हमें ये, अ, राफेल के, राफेल के भी, राफेल के ही दाम में मिलने वाला है। राफेल जितने में हमें मिला था उतने में ही ये हमें F-35 मिलेगा। बट यूएस की कंपनीज़ की एक ही एक खासियत है कि वो जिस टाइम तक मतलब जो हमें डेडलाइन देते हैं उसी टाइम में वो अपना जो भी हमारे जो हमारा F-35 हम अगर उन्हें ऑर्डर देते हैं तो ये हमें उसी टाइम डेडलाइन पे हमें ये सब मिल जाएगा F-35। जबकि राफेल का अभी ये पोस्टपोन्ड हो गया है क्योंकि वहाँ पे अभी कोरोना वायरस है। तो कोरोना वायरस की वजह से अभी ये सब पोस्टपोन्ड हो गया है। तो पोस्टपोन होने की वजह से कि हमें अभी राफेल नहीं मिल सका है। तो अभी ये हमें F-35 मिलेगा कैसे? तो F-35 M M R C, M M R C deal के जो सेकेंड वर्जन है उसमें है, जिसमें हम दो सौ फा-, दो सौ फाइटर प्लेन्स ख़रीदने वाले हैं। तो उसमें ये डील है और हमें इसका वेरिएंट ए मिलेगा, ए बी सी तीन वेरिएंट है, ये तीनों अलग-अलग हैं। मतलब इसमें सिर्फ टेक ऑफ और लैंड का ही अलग-अलग है, बाकी सब सेम है। बट जो इसका सी वेरिएंट है बहुत ही ख़तरनाक है, बट ए वेरिएंट और बी वेरिएंट भी बहुत अच्छे हैं। मतलब अगर हमें चाइना और Pakistan को काउंटर करना है तो हमें ए वेरिएंट भी बहुत अच्छा है, क्योंकि हम Pakistan को तो आराम से हैंडल कर लेंगे। ऐसे उनके कोई भी इतना बड़ा कोई भी फाइटर प्लेन नहीं है जो F-35 और राफेल को टक्कर दे सके। तो भाई हम आराम से Pakistan को तो ओवर शैडो कर देंगे। और चाइना को काउंटर करने के लिए हमें ये F-35 मिला तो बहुत ही अच्छा होगा। और लॉकहीड मार्टिन जो कि अभी, अ, यूपी में आ सकती है, मतलब बात चल रही है, यूपी, यूपी के चीफ मिनिस्टर ने एक टास्क फोर्स बनाया था जो कि लॉकहीड मार्टिन को शायद, अ, यूपी में ला सकता है। व-, वही कंपनी, और हमें इसका टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र भी मिल सकता है। अभी ये सब पे बात चल रहा है, बट अभी ये कुछ कंफर्म नहीं है। बट ला-, लास्ट में ये कहूँगा कि भाई लॉकहीड मार्टिन अगर हम चाहते हैं कि हमें एक मतलब Pakistan को तो ओवर शैडो करना है तो हमें F-35 के लिए जाना चाहिए, क्योंकि इसका प्राइस भी इतना नहीं है, क्योंकि अभी कोरोना वायरस की वजह से इसकी जो प्राइस है वो डिप होने वाली है। तो डिप होने की वजह से थोड़े से प्राइस हमें ये लो कॉस्ट पे मिलेगा, और लो कॉस्ट पे मिल रहा है ये हमें फिफ्थ जनरेशन फाइटर प्लेन मिल रहा है। अभी हमारे पास fifth, fifth generation fighter plane है नहीं, क्योंकि हमारा दो एम का और, और एम का जो हमारा एम का और ऑरा है, जो हमारे दो प्रोजेक्ट चल रहे हैं उससे तैयार होते होते, अ, 2030 2031 भी लग सकते हैं, क्योंकि अभी वो प्रोजेक्ट पे फंडिंग के भी थोड़े प्रॉब्लम्स है। तो बट हमें अगर अभी, अभी चाहिए कि हम, हमें काउंटर करना है इन दोनों अपोनेंट्स को, तो हमें F-35 लेना चाहिए। तो दोस्तों ऐसे ही अमेजिंग कंटेंट के लिए प्लीज़ इसे, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो और मैं आपको हर दिन कुछ ना कुछ अपडेट दूंगा Indian defence के ऊपर और Indian defence नॉलेज के ऊपर, और जो भी डिप्लोमेटिक होती रहती है इंडियन, इंडिया के ऊपर, उसके ऊपर भी मैं आपको वीडियो देता रहूँगा। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिएगा इस वीडियो को। Thank you for watching the video. Thank you.